इस देश की एक आम नागरिक एक औरत आज मैं इस विडियो के माध्यम से आप तक एक अपील पहुँचाना चाहती हूँ यह अपील मैं पून रूप से एक औरत एक इंसान होने की हैसियत से कर रही हूँ पिशले धाई महिने से हमारे देश का एक राज्य मनिपुल जातिय हिंसा की आग में जल रहा है इस आग की लपट में डेशों से अधिक लोग आ चुके हैं जिन में पुरुष, महिलाएं और बच्चे सभी शामिल हैं मगर आज एक जगहन्य वजह से मेरी आत्मा काम उठी है और हिंसा को बढ़ावा देकर लाशों पर अपनी सत्ता की नीव रखकर कटे हुए नर्मुंडों से अपना सिंहासन सजाने वाले एक सरकार की डर के बावजूद मेरे लब खुल बड़े हैं कुकी जनजाती की दो महिलाओं को सरयाम नग नवस्था में सैकड़ों की तादाद में मैतेई मर्द एक मैदान में ले जाते हैं उनके शरीर के साथ खिलवार करते हुए उनकी निश्चित मृत्यू की ओर आज करोड़ों लोग वो विडियो देख रहे हैं कुछ मानवता की मौत का शोक मना रहे हैं कुछ पित्रे सत्ता के द्वारा औरत के शरीर को जंग में जीत या हार का हथियार और परिणाम दोनों बनते हुए बस देख रहे हैं आप भी एक महिला हैं एक आदिवासी महिला हैं इस देश का इतिहास सद्यों से मूल निवासी महिलाओं के साथ हुए हिंसा को देखता आ रहा है आप भी जानती है आपका देश के सर्वोच्चपद पर होना सभी महिलाओं के लिए गर्व और आश्वाशन का विशय था फिर आप चुप क्यूं है आपके पास वो अधिकार है वो ताकत है जो हम जैसी आम महिलाओं में नहीं है आम नागरिकों में नहीं है आप शानती की अपील करेंगी तो शायद देश की विभिन समुदायों में हिंसा को पालने वाली सरकार की डिनर टेबल से गिरते लोगों के मांस के टुकरों पर पलने वाली देश की मीडिया को मनिपूर का एहसास हो शायद आपके कहने से दुनिया में बचते भारत के डंके की आवास की शोर में कहीं उन्हें उन दो कुकी लड़कियों की आखों में गुंचती चीख सुनाई दे शायद सरकार को ही गोश्ट नोचते नोचते या याद आ जाए कि ये तो इनसान का है औरत का शरीर इस देश में बहुत सस्ता है शायद आपकी आवाज से उसे कोई भाव मिले इसलिए मैं आपसे करबर्ध प्राथना करती हूँ उन दो कुकी महिलाओं के लिए जो उन सो आदमियों के नंगे जीत की एक कातिल, बुजदिल, फासिवादी सरकार की और पित्री सत्ता की बली चढ़ गई मनिपूर को बचा लीजिए वहाँ की ओर्तों को बचा लीजिए अब आप ही को बचा लीजिए